नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। काफ़ी लंबे समय बाद ये वीडियो बना रहा हूँ, कुछ व्यस्तताएं थी जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया। आज का वीडियो हम बना रहे हैं search engine optimization पर। आप जब भी कोई वीडियो या फिर कोई न्यूज़ या कोई कंटेंट आप जब सोशल मीडिया पर या डिजिटल प्लेटफॉर्म पर डालते हैं तो वो देखा जाए, लोग उसको देखें, समझें पर और वो लोगों तक पहुँचे। इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि जब आप उस वीडियो को डालें तो उसमें क्या-क्या चीज़ें किस-किस तरीके से डालनी होती हैं ताकि लोग उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, गूगल में भी वो ट्रेंड करे और जब भी कोई आ, आ, उससे रिलेटेड किसी वीडियो को सर्च करे तो सबसे ऊपर आपका वीडियो आए। ये बहुत ज़रूरी होता है। आप बहुत मेहनत करते हैं किसी भी कंटेंट को डेवलप करने में, वीडियो में या फिर न्यूज़ कंटेंट बनाने में, लेकिन अगर वो आ, सर्च में नहीं आता है, बहुत नीचे सर्च में आता है, तो वो ज़्यादा लोग नहीं देखते हैं उसको और इसकी वजह से आप कई बार डिप्रेस होते हैं। तो इसके लिए seo यानी कि search engine optimization बहुत ज़रूरी होता है। इसके मेन कंटेंट क्या-क्या हैं, आपको आज पूरा ऐसा हम seo का सिस्टम बताने की कोशिश करेंगे। आप जब भी नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे और जो seo में आज मैंने आपको बताया है उनको अगर आप फॉलो करेंगे तो जाहिर तौर पर, निश्चित तौर पर आपका जो वीडियो है वो सर्च में आएगा। अगर आप वीडियो बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा व्यूज़ उसको मिलेंगे, अगर आप न्यूज़ कंटेंट बना रहे हैं तो उसको देखने वाले भी बहुत ज़्यादा होंगे और गूगल ट्रेंडिंग में और सर्च इंजन में वो आपको टॉप में देखेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। seo, किसी भी वीडियो को जब हम बनाते हैं, किसी भी कंटेंट को जब हम डेवलप करते हैं तो किन चीज़ों पर हमको खास फोकस करना चाहिए। तो seo के जो मेन कंटेंट हैं वो सबसे पहले हम आपको बताते हैं। सबसे पहले इसका कंटेंट आता है टाइटल। जो हम उसका टाइटल बनाते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दूसरे नंबर पर आता है मेटा डिस्क्रिप्शन। मेटा डिस्क्रिप्शन वो डिटेल होती है, वो समरी होती है जो आप उस टाइटल के बाद उस स्टोरी के बारे में थोड़ा बहुत कुछ लिमिटेड शब्दों में लिखते हैं, लिमिटेड वर्ड्स में लिखते हैं। That is meta meta description. तीसरे नंबर पर आता है कीवर्ड्स। आप जो लिख रहे हैं उसमें आपने किस तरह के कीवर्ड्स इस्तेमाल किए हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसको समझना। ये सर्च इंजन के लिए बहुत ज़रूरी है। किसी भी चीज़ को हम ढूंढते हैं तो कीवर्ड्स से ढूंढते हैं, इसलिए इस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना ज़रूरी है। चौथा है कंटेंट। आप जो कंटेंट बना रहे हैं वो कंटेंट क्या है, किस तरह का कंटेंट है, वो अभी बनाने लायक है या नहीं, आ, अभी इन दिनों वो ढूंढा जा रहा है या नहीं। कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर वो डिपेंड करता है। और इसके बाद आता है कमेंट रिव्यूज़। आपने जो चीज़ें बनाई हैं उन पर किस तरह के कमेंट आ रहे हैं, क्या रिव्यूज़ आ रहे हैं, वो आपको बताते हैं कि आपको अगला वीडियो किस तरह का बनाना चाहिए, उसमें क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि लोग उसके बारे में पूछ रहे हैं। इसका मतलब लोग उसको ढूंढेंगे और जब ढूंढेंगे तो जाहिर तौर पर आप चूंकि एक बार आ, उनकी हिस्ट्री में ऐड हो चुके हैं, आपको एक बार वो सर्च कर चुके हैं, आपका कंटेंट देख चुके हैं, इसलिए आप वापस आपकी तरफ वो आना चाहेंगे। लेकिन अगर उस तरह का कंटेंट मिला तो चलिए शुरुआत करते हैं।
सबसे पहले मैंने आपको बताया टाइटल। देखिए, टाइटल की खास बात ये होती है, जैसे आप अखबार हम पढ़ते हैं या फिर जब हम न्यूज़ बुलेटिन टीवी पर देखते हैं तो उसकी हेडलाइंस होती हैं, तो जो टाइटल होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको न्यूज़पेपर पढ़ने में उसकी हेडलाइन में कुछ इंपॉर्टेंट दिखा तो आप उसकी न्यूज़ को पढ़ते हैं, सीधा न्यूज़ के कंटेंट को नहीं पढ़ते हैं। तो हेडलाइन या फिर टाइटल बहुत मायने रखता है। तो न्यूज़ या कोई भी आप कंटेंट बना रहे हैं तो उसका जो टाइटल है वो एक तो ब्रीफ होना चाहिए। ब्रीफ मतलब छोटा डिटेल उसमें होनी चाहिए जो आप कंटेंट आप आपने बनाया है, जो आप पूरा उस जिस पर वीडियो बनाया है या पूरा स्टोरी आपने लिखी है उससे रिलेटेड उसमें छोटा सा ब्रीफ उसकी नॉलेज होनी चाहिए और ये बिल्कुल साफ होना चाहिए। हेडिंग में बहुत ज़्यादा उलझन नहीं होनी चाहिए, सीधा उसको समझ में आना चाहिए कि आप जो कंटेंट बना रहे हैं उसमें आगे आपको क्या जानने को मिलेगा। एक और ख़ास बात, हेडिंग में जो खबर है उसमें आप कीवर्ड्स ज़रूर इस्तेमाल करें। जिस तरह की चीज़ आपने बनाई है, जो कंटेंट आपने बनाया है, उसमें किस तरह के कीवर्ड, कीवर्ड मतलब वो चीज़ें, वो अल्फ़ाबेट्स जो सर्च में किए जा रहे हैं। मतलब नरेंद्र मोदी को लेकर आप कोई वीडियो बना रहे हैं तो उसकी हेडिंग में मोदी का नाम ज़रूर होना चाहिए। और आप पर्टिकुलर मोदी को लेकर उनकी बायोग्राफी की अगर बात कर रहे हैं तो उसमें मोदी और बायोग्राफी, नरेंद्र मोदी और बायोग्राफी, ये तीन कीवर्ड्स ज़रूर होने चाहिए ताकि जब भी कोई आ, कुछ कंटेंट सर्च करे तो उसके बारे में उसको तुरंत सर्च इंजन में आ, पता चले कि आपका जो कंटेंट है सबसे प्रायोरिटी में है, लोग उसको ज़्यादा देखेंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप टाइटल बना रहे हैं तो उनमें कीवर्ड्स का इस्तेमाल ज़रूर करें, जो कीवर्ड्स सर्च में चल रहे हैं, जिनको लोग इन दिनों ढूंढ रहे हैं। अब मैं आपको टिप्स देने वाला हूं जो टाइटल बनाने में बहुत ज़रूरी और बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकती हैं। सबसे पहले तो जो ट्रेंडिंग में कीवर्ड्स चल रहे हैं, जो इन दिनों जिनको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा सर्च किया जा रहा है या बहुत ज़्यादा जिनके बारे में बातचीत हो रही है, वो होते हैं ट्रेंडिंग कीवर्ड्स। उन ट्रेंडिंग कीवर्ड्स को हमें इस्तेमाल करना है उस टाइटल को लिखने में। और इस ट्रेंडिंग वर्ड्स को लेकर मैं इस वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा कि उन ट्रेंडिंग वर्ड्स को हम कैसे ढूंढ सकते हैं, उनके लिए क्या-क्या टूल हो सकते हैं, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन उन ट्रेंडिंग वर्ड्स को आप अगर ढूंढकर और उस टाइटल में इस्तेमाल करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा सर्चिंग में आएगा। इसके बाद आता है local geo keywords. Local geo keywords मतलब हम उस लोकेशन की बात कर रहे हैं, मसलन जयपुर की कोई बात है तो जयपुर में पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जयपुर आ गया, प्रधानमंत्री आ गया, नरेंद्र मोदी आ गया। तो ये लोकल जियो जो कीवर्ड है, आप किस लोकेशन के बारे में खबर बता रहे हैं उसका अगर आप जिक्र करेंगे उसमें टाइटल में, तो बहुत ज़्यादा आपके उस वीडियो को देखा जाएगा, उस कंटेंट को सर्च किया जाएगा।
तीसरे नंबर पर आता है लोकल सर्च कीवर्ड। लोकल जो जियो मैंने आपको बताया, उसके अलावा लोकेशन के अलावा भी कुछ लोकल वर्ड्स होते हैं जो उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, जिनको हम उस अगर टाइटल में इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ज़्यादा सर्चिंग में वो आते हैं। तो हमें ये तीन चीज़ें ऐसी होती हैं जो टाइटल में अगर हम टिप्स के तौर पर अगर हम इनको इंपॉर्टेंस ही देते हैं तो ये हमारे वीडियो को या हमारे कंटेंट को आगे सर्च करने में, आगे उसको प्रायोरिटी पर लाने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होती है। तो हमेशा ध्यान रखें, जब भी टाइटल बनाएं तो इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखें। एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी, वो था मेटा डिस्क्रिप्शन। मेटा डिस्क्रिप्शन वो डिटेल होती है जो आप टाइटल के बाद लिखते हैं। साढ़े तीन सौ चार सौ वर्ड के आसपास आप लिखते हैं, साढ़े तीन सौ से पाँच सौ वर्ड के आसपास। उनमें उन कीवर्ड्स को आप इस्तेमाल करें जिन कीवर्ड्स की इन दिनों ट्रेंडिंग चल रही है या जिस पर आपका पूरा वीडियो है। मसलन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बायोग्राफी को लेकर आप बना रहे हैं तो उसमें आप उन शब्दों को इस्तेमाल करें, उन कीवर्ड्स को इस्तेमाल करें, मतलब prime minister Narendra Modi, life, biography, जीवन, ये ऐसे कीवर्ड्स हैं जो आ, उन आ, आपकी स्टोरी से रिलेटेड कीवर्ड्स हैं, उनको आप मेटा डिस्क्रिप्शन में ज़रूर इस्तेमाल करें। मेटा डिस्क्रिप्शन में आप थोड़ा सा डिटेल जब आप देखते हैं किसी भी चीज़ में, टाइटल के बाद जो जहाँ से खबर शुरू होती है वो उसकी मेटा डिस्क्रिप्शन होती है। और अगर मान लीजिए आप वीडियो बनाया है आपने, तो वीडियो में भी टाइटल के बाद आपको थोड़ा सा उसके बारे में ब्रीफ नोट बताने में आपको थोड़ा सा आसानी होती है। तो ज़रूरत इस बात की है कि आप उस मेटा डिस्क्रिप्शन में उन कीवर्ड्स को इस्तेमाल करें जो कि इन दिनों सर्च में हैं, जिनको इन दिनों ट्रेंड किया जा रहा है। आप देखते हैं यूट्यूब का भी कोई आप वीडियो जब सर्च करते हैं तो टाइटल के साथ दो या तीन लाइनों में वो कीवर्ड्स भी होते हैं जिनको आप सर्च कर रहे हैं, वो हाईलाइटेड हो जाते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप उन कीवर्ड्स को उस मेटा डिस्क्रिप्शन में भी इस्तेमाल करें। अगर आप कोई लोकल लेवल की लेवल की खबर बना रहे हैं, मतलब स्थानीय स्तर की कोई खबर बना रहे हैं, तो आप उस जगह का नाम, उस जगह का नाम आप इस्तेमाल ज़रूर करें उस मेटा डिस्क्रिप्शन में। और उसका एक तरीका हो सकता है कि आप उसे अंग्रेज़ी में इस्तेमाल करें, क्योंकि अक्सर हम कंटेंट को बहुत ज़्यादा हिंदी में भी ढूंढा तो जाता है, लेकिन अंग्रेज़ी में ज़्यादा ढूंढते हैं। तो उस लोकल जो खबर है उसकी समरी में हम अंग्रेज़ी में उस जगह का नाम ज़रूर लिखें। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जयपुर न्यूज़ इन हिंदी, इसको आप पहले लिखें और फिर उसके बाद आप समरी अगर शुरू करेंगे तो ये सर्च में बहुत ज़्यादा आता है। जयपुर न्यूज़ इन हिंदी या फिर हम कहें कि दिल्ली न्यूज़ इन हिंदी, तो आ, कई लोग होते हैं जब सर्च करते हैं तो दिल्ली न्यूज़ इन हिंदी लिखते हैं, तो जैसे ही वो इस, इस कीवर्ड को टाइप करेंगे सर्च इंजन में तो ये आपकी स्टोरी सबसे पहले नज़र आएगी।
हिंदी और इंग्लिश, इसके अलावा एक और लैंग्वेज चलती है डिजिटल मीडिया पर, दैट इज़ इंग्लिश, यानी कि अंग्रेज़ी वर्णमाला में हिंदी के शब्दों को लिखना। मसलन इन इंग्लिश कीवर्ड्स में आप को लिखना है कि विधानसभा चुनाव कब हैं, तो आप इसको एक तो हिंदी जो लिपि है उसमें लिखें, और दूसरा बोला तो हिंदी में जाएगा लेकिन इसको लिखने की जो लिपि है वो अंग्रेज़ी वाली जो है उसमें लिखा जाएगा। मसलन विधानसभा चुनाव कब है, इसको आप लिखेंगे V I D H A N S A B H A space C H U N A V B space K A B space H A I या फिर एच ए I N. जब आप इस तरह से लिखते हैं तो भी ये आपकी स्टोरी को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है, सर्च इंजन में बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी पर लेकर आता है, क्योंकि लोगों इसी तरह से ढूंढते हैं जिनको हिंदी टाइपिंग नहीं आती है, वो अक्सर किसी भी स्टोरी को ढूंढते वक्त इसी तरह से कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि आप मेटा डिस्क्रिप्शन में इंग्लिश का भी इस्तेमाल करें। तो बहुत ज़रूरी है कि ख़बर का जो आप पहला पैराग्राफ लिखें उसमें उन चीज़ों का, उन कीवर्ड्स का इस्तेमाल करें, और साथ ही इंग्लिश, जैसा मैंने आपको बताया कि हिंदी इंग्लिश बोलने की बात जो भाषा है वो तो हिंदी है, लिखने लिखने की जो भाषा है, जो लिपि है वो अंग्रेज़ी होती है, ताकि जब भी जिनको हिंदी टाइपिंग नहीं आती है वो भी अगर किसी स्टोरी को सर्च करें, चाहे आपकी स्टोरी पूरी हिंदी में है, आपका कंटेंट पूरा हिंदी में है, लेकिन वो जब सर्च करते हैं तो उन्हें इन अंग्रेज़ी के कीवर्ड्स से आपकी स्टोरी को ढूंढने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो पहले पैराग्राफ को बहुत इंपॉर्टेंस ही आप दें, उसमें इन कीवर्ड्स का इंग्लिश में ज़रूर इस्तेमाल करें। एक और चीज़, आपका जो पहला पैराग्राफ है उसमें जो भी आप कंटेंट हैं उसको यूनिक, यानी कि ऐसा कंटेंट रखिए जो सिर्फ आपकी स्टोरी में ही हो। ये इसलिए ज़रूरी होता है कि जब भी आप गूगल ट्रेंड में आप आपकी स्टोरी जब आती है तो इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आपका जो कंटेंट है वो यूनिक हो, ताकि लोग जब सर्च करें तो उनको बहुत ज़्यादा सर्च इंजन को या फिर जो एल्गोरिदम चलता है डिजिटल मीडिया का, उस एल्गोरिदम में सबसे पहले वो आपके कंटेंट को लेकर आए। ये उसकी एक टेक्निकल लैंग्वेज होती है जिससे वो आपके जितना दुनिया भर में कंटेंट होता है, आ, किसी ने कुछ सर्च किया तो उस दुनिया भर के कंटेंट में से किसी एक कंटेंट को छांटता है, लेकिन वो छांटे कैसे, उन कीवर्ड्स से उसको इशारा मिलता है। या फिर पैराग्राफ जो है आपका टाइटल और पैराग्राफ, मेटा डिस्क्रिप्शन जो समरी है, उनमें आपने किस तरह के कीवर्ड्स या फिर किस तरह के यूनिक कंटेंट का इस्तेमाल किया है। इसलिए ज़रूरी है कि जब भी आप मेटा डिस्क्रिप्शन में कुछ डिटेल डालें, समरी में कुछ डिटेल डालें, तो वो यूनिक होनी चाहिए।
मैं बार-बार कीवर्ड शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ। कीवर्ड वो शब्द हैं जिनको लोग किसी भी स्टोरी को ढूंढते वक्त टाइप करके और लिखते हैं, गूगल में लिखते हैं या फिर बिंग में लिखते हैं, फिर जो दूसरा सर्च इंजन है उसमें लिखते हैं। तो कीवर्ड आप ये ध्यान रखें कि कीवर्ड कुछ इस तरह से इस्तेमाल करें कि सारे कीवर्ड भी आपके उस खबर में आ जाएं, लेकिन उनका रेपिटेशन भी ना हो। जैसे मान लीजिए प्रधानमंत्री या फिर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बायोग्राफी, ये मैंने चार कीवर्ड आपको बताए, ये आपके उस कंटेंट में और टाइटल में होने चाहिए और ये शुरुआत में ही होने चाहिए। आ, इनको रिपीट नहीं करना। इसके एक लाइन में मान लीजिए आपने इनको चारों को आ, लिख लिया है, इसके बाद जब आप दूसरी लाइन आगे बढ़ा रहे हैं तो कोशिश करें कि या तो इनके कोई सिनोनिम इस्तेमाल करें या फिर ऐसे कीवर्ड इस्तेमाल करें जो पहले तो नहीं आए हैं लेकिन सर्च में चल रहे हैं, ताकि आपके मैक्सिमम कीवर्ड जो पॉसिबल होने चाहिए वो सब उस कंटेंट में आ जाएं, क्योंकि स्पेस तो ले ही रहा है। एक कीवर्ड जब एक बार सर्चिंग में आ गया तो उसको बार बार रिपीट करने से सर्चिंग उसकी बढ़ेगी नहीं, लेकिन आपका आप उस कीवर्ड की जगह कुछ और नया कीवर्ड ऐसा लिख सकते थे जिसकी वजह से आपकी स्टोरी सर्च में आए। तो ज़रूरी है कि आप रिपीट ना करें कीवर्ड्स को और जो भी मैक्सिमम कीवर्ड्स आ सकते हैं शुरुआती कंटेंट में उनको इस्तेमाल करें। अब बात आती है टैग्स की। देखिए टैग्स बहुत ज़रूरी होता है। हैश लगाकर हम टैग्स का इस्तेमाल करते हैं और ये चार या पाँच के आसपास होने चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं। और इनको आप ज़रूर इस्तेमाल करें क्योंकि ये सर्चिंग में आपके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, स्टोरी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत काम आते हैं। और इन टैग्स को आप इंग्लिश में, हिंदी में या फिर इंग्लिश जैसा मैंने आपको बताया उस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप हैशटैग जो इस्तेमाल करें चार से पाँच के आसपास काफ़ी होते हैं और इनको आप इन तीनों तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बहुत ज़रूरी चीज़ और है, वो है इंटरलिंक। आपने कोई स्टोरी लिखी, उस स्टोरी से रिलेटेड या उससे जुड़ा किसी भी तरह का कोई कंटेंट आप पहले भी बना चुके हैं तो आप इस स्टोरी को उस स्टोरी से इंटरलिंक करना ना भूलें। आप अपने विजुअल कंटेंट में भी इसका जिक्र करें और साथ ही आपने जो मेटा डिस्क्रिप्शन या फिर जो समरी लिखी है उसमें उसका एक लिंक डाल दें, ताकि उससे रिलेटेड दूसरी स्टोरी अगर कोई सर्च करना चाहता है तो उसे इधर उधर जाने की ज़रूरत ना हो, वो तुरंत उस पर क्लिक करेगा, क्योंकि आपका कंटेंट जाने के बाद जब उस स्टोरी को वो देखेगा तो वो आप ही के पास बना रहेगा, उसके लिए किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर उसको जाने की ज़रूरत नहीं होगी, किसी दूसरे कंटेंट राइटर के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। और आपका जो पेज है या फिर YouTube Channel है या जो भी आपका मीडियम है वो आगे बढ़ेगा, उससे बाहर आप किसी को जाने नहीं देंगे। इसका एक और तरीका होता है, आपने देखा होगा कि जब भी हम वीडियो बनाते हैं, मैं भी जब वीडियो बनाता हूं तो किसी पुराने कंटेंट के बारे में अगर मैं बात करता हूं और आपसे कहता हूं कि आपको अगर ये कंटेंट जानना है तो आप आई बटन पर क्लिक करें, या फिर मैं ये कहता हूं कि आप नीचे जो डिस्क्रिप्शन है मैंने उसमें लिंक दिया हुआ है। तो ये इंटरलिंक करना होता है। आपके पुराने कंटेंट को आप वापस सर्चिंग में लेकर आते हैं इस तरह से, तो आपके पुराने कंटेंट को भी एक तरह से रीच मिलती है और आपका जो पूरा मीडियम है वो रिच होता है, क्योंकि आ, किसी और जगह लोगों को वापस सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने एक बार जब उसको अपने चैनल पर या अपने मीडियम पर बुला लिया है तो उसके बाद उसे सब कुछ वहीं पर मिल जाए। तो ये आपको अपने आप को रीच के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है, अपने आप को बाकियों से ख़ास बनाने के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। तो इंटरलिंक का बहुत ख़ास ख्याल रखें। एक और चीज़, कई बार हाँ, जैसा हम अक्सर देखते हैं कि हम जो लिखने की हमारी आदत होती है, चूँकि हम मोबाइल इस्तेमाल करते हैं तो हम शॉर्ट फॉर्म में बहुत लिखते हैं शब्दों को। ऐसा ना करें। जब भी आप कीवर्ड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी फुल फॉर्म यानी कि पूरे कीवर्ड को लिखें, छोटे शब्दों का इस्तेमाल ना करें। मसलन आप गहलोत की जगह अगर आप अशोक गहलोत लिखेंगे तो ज़्यादा सर्च किया जाएगा, मोदी की जगह आप अगर नरेंद्र मोदी लिखेंगे तो वो ज़्यादा सर्च किया जाएगा। तो शॉर्ट फॉर्म इस्तेमाल ना करें, छोटे शब्द इस्तेमाल ना करें, उनको पूरे तरीके से इस्तेमाल करें ताकि आ, अगर कोई शॉर्ट फॉर्म में भी अगर कोई सर्च करेगा तो भी वो आपका कीवर्ड सर्चिंग में आएगा, और अगर पूरे शब्द को अगर कोई कीवर्ड को इस्तेमाल करता है तो भी आपका कंटेंट सर्चिंग में आएगा। अब मैं कीवर्ड्स को लेकर आपको टिप्स देने वाला हूँ। देखिए, कीवर्ड्स आप इस्तेमाल करें और इस तरह के कीवर्ड्स इस्तेमाल करें कि आपको रैंकिंग मिले, क्योंकि जितने भी ट्रेंडिंग वाले कीवर्ड्स आप इस्तेमाल करेंगे उतना ही अब वो आपको रैंकिंग देंगे, यानी कि मोर कीवर्ड्स मोर रैंकिंग। दूसरा, use mix high and low keywords for more SERP, यानी कि सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस के लिए आपको हाई कीवर्ड्स भी इस्तेमाल करने हैं और लो कीवर्ड्स भी इस्तेमाल करने हैं, इनको मिक्स करके इस्तेमाल करें। शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि कीवर्ड्स को हम किस तरह से सर्च करें, क्या इसके लिए टूल हो सकते हैं। तो अब चलते चलते इस वीडियो में मैं आपको वो टूल बता देता हूं कि कीवर्ड्स को आप कैसे सर्च करें, आपको पता कैसे चलेगा कि इन दिनों लोग क्या सर्च कर रहे हैं या मैं कौन से कीवर्ड इस्तेमाल करूं, लोग किस तरह के कीवर्ड्स को सर्च इंजन में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उनको जानने के लिए मैं आपको कुछ टिप्स देता हूं। एक है गूगल ट्रेंड्स। आप जब गूगल ट्रेंड्स पर जाएंगे तो आप किसी भी कीवर्ड के बारे में जान पाएंगे कि ये कीवर्ड कितना सर्चिंग में चल रहा है, कहाँ कहाँ सर्चिंग में चल रहा है, किस तरह की इसकी सर्चिंग है और किस तरह के लोग इसको सर्च कर रहे हैं। टेरिटरी के हिसाब से, एज ग्रुप के हिसाब से आप इसको अलग अलग कैटेगराइज कर सकते हैं। दूसरा है कीवर्ड प्लानर। कीवर्ड प्लानर में भी आप आ, किसी भी कीवर्ड को डाल के और उसके बारे में डिटेल जान सकते हैं कि कौन सा कीवर्ड किस वक्त कहाँ कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है, कल कौन सा कीवर्ड इस्तेमाल हो रहा था, आज कौन सा कीवर्ड इस्तेमाल हो रहा है, पूरे साल में कौन सा कीवर्ड सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुआ। ऐसा ही है गूगल एनालिटिक। गूगल एनालिटिक आपको आपका खुद का एक ऐसा टूल है जिसमें आप ये पता कर सकते हैं कि जो आपने खुद ने भी कंटेंट बनाया है या फिर दूसरे जो लोगों के कंटेंट हैं उनमें उस कंटेंट को किस वजह से ज़्यादा ढूंढा गया, ऐसा कौन सा कीवर्ड था जिसमें वो आपका कंटेंट सबसे ज़्यादा दिखा। तो आप उन कीवर्ड्स को इस्तेमाल करके अपने अपने नए वीडियो में आप उनको इस्तेमाल कर सकते हैं।
दूसरा, सर्च लोकल ट्रेंड्स। आपका जो लोकेलिटी है उसके हिसाब से लोकल ट्रेंड क्या कर रहा है। आप भारत में रहकर अगर भारत का कोई कंटेंट बना रहे हैं तो उसमें आप अमेरिका का या न्यूयॉर्क कहें चाइना का कोई कंटेंट कीवर्ड अगर सर्च करेंगे तो उससे कोई मतलब नहीं। तो लोकल आपका सर्च ट्रेंड क्या कहता है उसको भी आप ढूंढें, तो मेरे ख्याल से आपका जो वीडियो है और ज़्यादा रीच पा लेगा। अगला है यूज़र एंगेजमेंट। जब आप यूज़र के व्यूज़ देखते हैं तो उनकी एंगेजमेंट कहाँ पर सबसे ज़्यादा रही, उन्होंने आपके किस कंटेंट को सबसे ज़्यादा देखा, आपके जो भी आपका मीडियम है उस पर किस तरह के कंटेंट को सबसे ज़्यादा लोग देखते हैं, या फिर उनके जो रिव्यूज़ आए हैं वो क्या कहते हैं, ये आपको इशारा करते हैं कि जो यूज़र या फिर जो व्यूअर आपके मीडियम पर रुके हुए हैं वो किस वजह से रुके हुए हैं और वो आपसे और किस तरह का कंटेंट चाहते हैं। तो उनके व्यूज़ देखिए, एनालिटिक में जाकर आप उनकी एंगेजमेंट्स देखिए कि आ, किस तरह की उनकी एंगेजमेंट रही है, किस तरह के वीडियोस को, किस तरह के कंटेंट को उन्होंने ज़्यादा सर्च किया है। तो मुझे लगता है कि जब आप उनके हिसाब से जब अपना नया वीडियो बनाएंगे, लोग जाहिर तौर पर उनको देखेंगे, उन्हें अच्छा भी लगेगा कि उन्होंने आपने उनकी बात मानी। आप उनका जिक्र भी कर सकते हैं कि हमारे ऐसे ऐसे एक व्यूअर थे या हमारे आ, आ, दर्शक थे, आ, उन्होंने किस तरह का कंटेंट मांगा और उनकी मांग पर हम इस तरह का कंटेंट बना रहे हैं। तो ये थी वो सारी चीज़ें जिसे किसी भी कंटेंट को, वीडियो कंटेंट हो या फिर सिर्फ टेक्स्ट कंटेंट हो, कोई भी कंटेंट जो डिजिटल मीडिया पर जाता है उसको आप सर्चिंग में टॉप पर लेकर आएँ, ताकि आप जो मेहनत कर रहे हैं वो बेकार ना हो, वो ज़ाया ना हो, उस मेहनत का आपको पूरा परिणाम मिले, लोग उस कंटेंट को देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो पहुँचे और आपकी जो मेहनत है वो सफल हो। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें और हाँ, उससे पहले Subscribe करें। Subscribe करने के बाद उसके आगे जो बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कर दें, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊंगा तो उस बेल आइकन को हिट करने के बाद आपके पास हमेशा एक लिंक आएगा, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि मेरा नया वीडियो सामने आ चुका है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।